Hello dear student, welcome back. आज मैं इस वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूं एक ऐसे यात्री के बारे में जिसने भारत को देखने के लिए अपने देश से पैदल यात्रा की और कई वर्षों तक चलने के बाद वह भारत पहुंचा। भारत में काफी जगह उसने यात्राएं की। जब वो व्यक्ति अपने देश से चला था तो उसकी उम्र 25 वर्ष थी। उसने भारत भ्रमण किया, इसके बाद श्रीलंका गया, इसके बाद जावा यानी कि इंडोनेशिया गया और वहां से अपने देश वापस चला गया। जब वो अपने देश पहुंचा तो उस समय उसकी उम्र 77 वर्ष हो चुकी थी, यानी कि 25 वर्ष उसकी उम्र तब थी जब वो अपने देश से चला था और जब वह वापस अपने देश पहुंचा तो उस समय उसकी उम्र 77 वर्ष थी। तो आज ऐसे ही एक यात्री के बारे में मैं इस वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूं। फाहियान, आपने बिल्कुल नाम सुना होगा, इतिहास में इनको पढ़ा भी होगा फाहियान के बारे में। तो फाहियान कौन थे, सबसे पहले वो जान लेते हैं। फाहियान एक चीनी यात्री थे जो बौद्ध धर्म की शिक्षा ग्रहण करने के लिए गुप्त वंश के राजा चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आए थे। वैसे फाहियान का वास्तविक नाम कुंग था, परंतु जब वह बौद्ध साधु बने तब उनका नाम फाहियान रखा गया था, जिसका अर्थ धम्म गुरु होता है। तो यहाँ पर थोड़ा मैं आपको समझा देता हूँ। फाहियान चीनी यात्री थे और वो भारत में किस लिए आए थे? बौद्ध धर्म की शिक्षा ग्रहण करने के लिए आए थे। लेकिन उस समय भारत के राजा कौन थे? गुप्त वंश के राजा थे चंद्रगुप्त द्वितीय। तो उनके शासनकाल में फाहियान भारत आए थे। फाहियान का वास्तविक नाम कुंग था और जब वह बौद्ध साधु बने इसके बाद उनका नाम फाहियान रखा गया। फाहियान का मतलब होता है धम्मगुरु या फिर धर्मगुरु। चीनी भाषा में फा का अर्थ धम्म और हियान एक बौद्ध संप्रदाय का नाम है, जिसे कुछ इतिहासकारों ने हीनयान भी लिखा है, परंतु वास्तविक नाम हियान ही है। तो फाहियान बौद्ध धर्म के हियान संप्रदाय के गुरु थे। तो चलिए मैं आपको थोड़ा समझा देता हूं। देखिए, फा, फा का मतलब होता है चीनी भाषा में धम्म या धर्म। हियान, हियान एक बौद्ध संप्रदाय है। देखिए, महायान और हीनयान कहते हैं, हीनयान नहीं है, वो तो इतिहासकारों ने लिखा हुआ है। वास्तविक जो नाम है वो हियान ही है। तो फा हियान, इसका मतलब है कि जो फाहियान थे वो हीनयान संप्रदाय के गुरु थे। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है, या फिर साधु थे। फाहियान ने 399 से 414 ईस्वी के मध्य में भारत की यात्रा की थी, परंतु वह 400 से 411 ईस्वी के मध्य में ही मूल भारत में रहे और उनके साथ चीन के प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान हवेकिंग, ताओचिंग, हवेइन, हवेबोई भी आए थे।
तो यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए, जैसा कि इतिहास में लिखा है कि फाहियान ने 399 से 414 ईस्वी के मध्य में भारत की यात्रा की थी। लेकिन अगर मूल भारत को देखें, क्योंकि वो श्रीलंका भी गए थे और पाकिस्तान अफगानिस्तान होते हुए वो आए थे, तो अगर इन सबको हटा दें तो 400 से 411 ईस्वी के मध्य में ही वो मूल भारत में रहे। तो ये आपको याद रखना है। और फाहियान के साथ में कुछ और गुरु भी आए थे, जैसे कि हवे किंग, ताओचिंग, हवे इन, हवे बोई। तो ये इनके साथ में आए थे, तो इन्हें याद रखना है आपको। तो यहाँ पर जितना मैंने हाईलाइट किया हुआ है इसको आपको याद रखना है। फाहियान ने भारत में कहाँ-कहाँ भ्रमण किया, तो चलिए वो देख लेते हैं। फाहियान ने चीन के खोतान तथा पाकिस्तान के स्वात से होते हुए और अफगानिस्तान पाकिस्तान के मध्य में स्थित गांधार प्रदेश को पार करते हुए कुषाणों की राजधानी पेशावर पहुंचे, जहां कनिष्क के द्वारा बनवाए गए प्रसिद्ध बौद्ध विहार के दर्शन किए। तो यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए, चीन के खोतान और पाकिस्तान के स्वात होते हुए गांधार प्रदेश, देखिए गांधार प्रदेश अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मध्य में स्थित था, ये आपको यहाँ पे याद रखना है। तो उस प्रदेश को पार करते हुए कुषाणों की जो राजधानी पेशावर थी, और पेशावर में एक प्रसिद्ध, अ, महाविहार था, इतना प्रसिद्ध था कि वो तेरह मंजिल था, ऐसा कनिष्क ने बताया है अपने लेखों में। तो उस बौद्ध विहार के उन्होंने दर्शन किए, किसने? फाहियान ने। इसके बाद वो आगे बढ़े। पेशावर से आधुनिक भारत के पंजाब होते हुए उत्तर प्रदेश के मथुरा, कन्नौज, श्रावस्ती, काशी, कुशीनगर और बिहार के वैशाली, नालंदा, बोधगया, राजगृह, पाटलिपुत्र तथा नेपाल के तराई में स्थित कपिलवस्तु में पहुंचे और बौद्ध धर्म से संबंधित जानकारियां एकत्रित की। मैं आपको बता दूं कि जितना मैंने यहाँ पे ये हाईलाइट किया हुआ है, ये उस समय के प्रसिद्ध बौद्ध स्थल थे। तो फाहियान ने इन्हीं की यात्रा की थी। पंजाब उस समय पूरा पूरा एक बौद्धों का गढ़ माना जाता था, बौद्ध धर्म का। तो पंजाब, मथुरा, कन्नौज, श्रावस्ती, काशी, कुशीनगर और वैशाली, नालंदा, बोधगया, राजगृह, पाटलिपुत्र और कपिलवस्तु, तो यहाँ पर फाहियान ने यात्रा की थी और यहाँ से जो जो उसे जानकारियां मिली वो उसने अपने लेख में लिखी हुई हैं। फाहियान ने अपने लेखों में मध्य भारत की जनता को सबसे सुखी और समृद्ध बताया।
इसका मतलब है कि मध्य भारत का मतलब है आप मध्य प्रदेश को ना समझें, मध्य भारत का मतलब है कि जो मध्य पूरा भारत है, उस समय पाकिस्तान और अफगानिस्तान भी भारत के अंतर्गत ही आता था। तो जो मध्य भारत है वहां की जनता को सबसे सुखी और समृद्ध किसने बताया था? फाहियान ने अपने लेखों में बताया था। और फाहियान ने लिखा है कि मध्य भारत के लोग लहसुन तथा प्याज का सेवन नहीं करते थे और न ही किसी जीव की हत्या करते थे। ये किसने लिखा है? फाहियान ने अपने लेखों में लिखा है। फाहियान ने आगे लिखा है कि प्रत्येक वर्ष रथ यात्रा का आयोजन होता था, जिसके मध्य में एक बड़ा सा रेशम का ध्वज लगाया जाता था, जिसके मध्य में बुद्ध देव की मूर्ति होती थी और उनके आसपास बोधिसत्व की मूर्तियां होती थी। देखो यहाँ पर उस समय बुद्ध देव नाम था, आज हम जैसे भगवान बुद्ध या फिर गौतम बुद्ध कहते हैं या सिद्धार्थ बुद्ध कहते हैं, तो लेकिन उस समय बुद्ध देव उनका नाम था। बुद्ध देव या फिर जिननाथ, जिननाथ भी उस समय प्रचलित नाम था उनका, गौतम बुद्ध का, तो ये आपको याद रखना है यहाँ पर। लेकिन फाहियान ने अपने हर विवरण में बुद्ध देव लिखा हुआ है, उनका ना तो गौतम बुद्ध लिखा है, ना सिद्धार्थ लिखा है, ना भगवान बुद्ध लिखा है, बुद्ध देव लिखा हुआ है अपने हर लेख में। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। तो देखो यहाँ पे क्या कहा है फाहियान ने कि प्रत्येक वर्ष रथ यात्रा का आयोजन होता था और उसके बीच में एक बड़ा सा रेशम का ध्वज यानी कि झंडा लगाया जाता था और उस झंडे के बीच में बुद्ध देव की मूर्ति होती थी और उसके आसपास बोधिसत्व की मूर्तियां होती थी। ये किसने लिखा है? फाहियान ने लिखा है। फाहियान ने पाटलिपुत्र की यात्रा के दौरान वहां पर सम्राट अशोक के द्वारा बनवाए गए राजमहल को देखा और उसी के पास एक महाविहार था जहां पर बौद्ध धर्म की महायान शाखा के एक प्रसिद्ध गुरु ब्राह्मण कुमार को देखा। वो उस समय के इतने प्रख्यात विद्वान थे कि उनके सामने कोई खड़ा नहीं रह सकता था और बड़े-बड़े गुरु उनसे वार्तालाप करने से घबराते थे। देखिए यहाँ पर फाहियान ने क्या कहा है, चलिए वो मैं आपको समझा देता हूँ। फाहियान अपने लेखों में कहते हैं कि जब मैं पाटलिपुत्र की यात्रा करने गया तो उस समय सबसे पहले मैंने सम्राट अशोक के द्वारा बनवाया गया राजमहल को देखा। इसके बाद वहीं पास में एक महाविहार था जिसमें महायान शाखा के एक प्रसिद्ध गुरु ब्राह्मण कुमार रहते थे। वो इतने प्रख्यात थे उस समय कि लोग उनके सामने खड़े नहीं रह सकते थे। बड़े-बड़े गुरु विद्वान उनसे वार्तालाप करने से घबराते थे। तो उनसे भी मुलाकात की किसने? फाहियान ने। उनके बारे में फाहियान ने अपने लेख में लिखा हुआ है। फाहियान ने आगे लिखा है कि जब सूर्य पश्चिम दिशा की ओर रहता है तो जैन धर्म के देवालय पर बुद्ध देव के महाविहार की छाया पड़ती थी और जब सूर्य पूर्व दिशा में रहता था तब देवालय की छाया बुद्ध देव के महाविहार पर नहीं पड़ती थी।
चलिए मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। फाहियान ने आगे लिखा हुआ है कि जब सूर्य पश्चिम दिशा की ओर होता था तो जैन धर्म के जो देवालय होते थे उन पर बुद्ध देव के महाविहार की छाया पड़ती थी, लेकिन जब सूर्य पूर्व दिशा की ओर रहता था तब जो देवालय होते थे जैन धर्म के, उनकी छाया बुद्ध देव के महाविहार पर नहीं पड़ती थी। यही यहाँ पे फाहियान ने लिखा हुआ है। फाहियान ने जैन धर्म के बारे में लिखा है कि जैन साधु प्रतिदिन अपने देवालय की साफ सफाई करके पूजा करते थे तथा जैन धर्म देशव्यापी नहीं था। देखो यहाँ पर फाहियान कहना क्या चाहते हैं मैं उसको समझा देता हूँ। फाहियान ने लिखा है जैन धर्म के बारे में कि प्रतिदिन जो साधु होते थे जैन धर्म के, तो वो अपने देवालय की साफ सफाई करते थे और पूजा करते थे। जैन धर्म देशव्यापी नहीं था। इसका कहने का मतलब है कि पूरे देश के लोग जैन धर्म को नहीं मानते थे। ये कहने का मतलब है फाहियान का। फाहियान के लेखों के अनुसार समण और जैन गुरु लोक परलोक और पूजा पाठ करते समय अपने पूर्व देवों को याद करते, परंतु किसी ईश्वरीय शक्ति में विश्वास नहीं करते थे और ना ही समण और जैन एक दूसरे की आलोचना करते थे। तो यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ। फाहियान ने कहा है कि समण, समण का मतलब होता है बौद्ध गुरु और जैन गुरु। बौद्ध गुरु और जैन गुरु लोक परलोक में विश्वास करते थे, पूजा पाठ करते थे, लेकिन पूजा पाठ किसकी करते थे? अपने ही पूर्व देवों की। मतलब कि जैसे जैन गुरु कितने हुए? 24 हुए और बौद्धों में 28 गुरु हुए। तो अपने ही गुरुओं की ये पूजा करते थे, किसी भगवान, ईश्वर या फिर इस तरह की किसी भी चीज पे ये विश्वास नहीं करते थे, ना ही मानते थे। तो यही क्या कहना चाहते हैं फाहियान, यही कहना चाहते हैं कि वो भगवान को नहीं बल्कि अपने पूर्व देवों की पूजा करते थे और एक दूसरे की आलोचना नहीं करते थे, यानी कि बौद्ध और जैन एक दूसरे की आलोचना नहीं करते थे। ये किसने कहा है? फाहियान ने कहा है। देखिए ये तो था एक शॉर्ट नोट जो कि मैंने फाहियान के बारे में आपको बताया, एक बेसिक जानकारी थी, क्योंकि फाहियान के बारे में ज़्यादातर एग्जाम में कुछ ना कुछ सवाल पूछे जाते हैं। फाहियान, इत्सिंग और ह्वेनसोंग के बारे में पूछे जाते हैं, तो इसीलिए मैंने इसमें आपको एक बेसिक जानकारी दी है फाहियान के बारे में। वीडियो अगर एक बार समझ में नहीं आया तो आप इसे दोबारा देख सकते हो, और अगर अच्छा लगा है तो लाइक करो, शेयर करो, और अगर कोई आपका सवाल है तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो।